Sagittarius, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं यहाँ पर कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं आपको लेकर, क्या चल रहा है उनके लाइफ में। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। ये पर्सन आपको लेके कंफ्यूज है, टू ऑफ सोर्ड्स, या अपने, अपनी फीलिंग्स आपको लेके कंफ्यूज है कि वो आपको लेके क्या फील करता है, वो सच में आपके साथ रहना चाहता है या नहीं रहना चाहता है, या वो प्यार करता है कि नहीं करता, क्योंकि एक अटैचमेंट तो है यहाँ पर। Six of cups, two of pentacles. या तो ये पर्सन बहुत बिजी रहता है, या तो ये फैमिली के चक्कर में फंसा है जिसकी वजह से आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहा है। ये, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है। ये मैनेज नहीं कर पा रहा अपने ल-, अपने इस रिलेशनशिप्स को प्रॉपरली, जिसकी वजह से इसको आपके रिश्ते में इश्यूज आ रही है। अभी शायद आप लोग, जैसे कि मैंने कहा नो कॉन्टैक्ट में हो, तो ये आपको ऐसा दिखा रहा है कि कोल्ड है, कि इसको आपसे कोई रिश्ता नहीं है या कोई अटैचमेंट नहीं है या ये आप में इंटरेस्टेड नहीं है, ये दिखा रहा है। बट सच में ये अंदर से आपकी और अपनी फीलिंग मतलब लेके कंफ्यूज है। मुझे मुश्किल लग रहा है कि किसी और को डेट कर रहा हो, ये कहीं ना कहीं कुछ लॉयल पर्सन है यहाँ पर, ठीक है। बट यहाँ पे ये कंफ्यूज है, हो सकता है कि ये अपने एक्स और आपको लेके कंफ्यूज है, कुछ लोगों के लिए सबसे मैच नहीं होगा, ठीक है। ये अपने, ये आपको लेके और अपने एक्स को लेके कंफ्यूज है, या तो या फैमिली है वो प्रॉब्लम इशू जिसकी वजह से ये शायद आपको कमिटमेंट नहीं दे रहा और समझ भी नहीं आ रहा इसको कि आपको चूज़ करना चाहिए, फैमिली सही कह रही, फैमिली को चूज़ करना चाहिए, ठीक है। फैमिली किस पर्सन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत हो सकती है, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से ये आगे नहीं बढ़ पा रहा है इस रिश्ते में, ठीक है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे फाइनेंस मुझे दिख रहा है, करियर इश्यूज़ है, करियर के चक्कर में ये आपको टाइम नहीं दे पा रहा है, जिसकी वजह से आप, आप दोनों के बीच में इश्यूज़ आ रहा है, ठीक है। आइए देखते हैं, कुछ तो है अपनी लाइफ में ची-, जो चीज़ों को ये मैनेज नहीं कर पा रहा है ये पर्सन। एंड आपका, मुझे आप दोनों का रिश्ता बहुत, अ, ऐसा लग रहा है कि दो तीन, कुछ लोग के लिए दो या तीन चार साल ऐसा कुछ होगा, आप लोगों ने पाँच साल डेट किया एक दूसरे को, ठीक है। कुछ लोग के लिए सिक्स मंथ भी हो सकते हैं। Ace of Swords, Six of Pentacles, Queen of Swords. इस पर्सन ने, इस पर्सन के साथ ज़रूर कोई दूसरा ऑप्शन रहा है और इसने आपको चूज़ ना करके किसी दूसरे पर्सन को चूज़ किया है, ठीक है, या ये पर्सन आपको मिक्स सिग्नल देता था, आपको क्लैरिटी नहीं देता था, पर इसने अब अपना लाइफ का सेकंड ऑप्शन चूज़ करके आपको क्लैरिटी दे दिया है कि इसकी लाइफ में क्या प्रायोरिटी है। ठीक, मुझे ये भी दिखाई दे रहा है। ओके, इसके लिए ये अगर फीमेल भी तब भी इसके लिए करियर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और अगर फैमिली तो फैमिली ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूँ इसके लिए आप प्रायोरिटी नहीं हो Sagittarius, ये जो भी पर्सन है इसके लिए आप प्रायोरिटी नहीं हो, सेकंड पार्टी इसके लिए ज़्यादा प्रायोरिटी है। ये उस पर्सन के लिए या उस अपने फैमिली के लिए पर्सन ज़्यादा लॉयल है, ठीक है, जिसकी वजह से ये आ, हो सकता है इसने या तो क्लियर कट आपको बता दिया है कि इसको क्या इशू है, क्या चाहिए, और ये नहीं दे रहा है आपको क्लैरिटी, तो ये क्लैरिटी दे देगा आने वाले दिनों में, ठीक है। आने वाले सिक्स वीक्स में ये आपको क्लैरिटी दे देगा कि इस रिश्ते को लेके ये क्या सोचता है और ये क्या चाहता है ये पर्सन, ठीक है। कमिटमेंट को लेके रेडी नहीं है क्योंकि इसके ऊपर ऑलरेडी कुछ प्रेशर या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है जिसकी वजह से ये अभी कमिटमेंट देने के लिए रेडी नहीं है, ठीक है। इसके लिए आप एक अच्छे पर्सन हो सकते हो, लेकिन आप प्रायोरिटी भी नहीं हो इसकी, इतनी जान लो आप बात ये है, ठीक। आइए देखते हैं प्लीज गाइड, ये ये पर्सन अपने आप में इतना उलझा फंसा रहता है कि ये आपको क्या देगा। Two of swords, two of pentacle, दोनों में ये पर्सन मैस्ड अप है, खुद के अपने ही काम में, अपने ही चीज़ों में, या इसको पता है कि इससे गलती हुई है, इसने मेस क्रिएट किया है और इसकी हिम्मत नहीं है कि अब आपके पास वापस आइए अगर इसने आपको धोखा दिया है और आपको पता चला है। रिफ्लेक्शन एंड रिमेंसिंग, मैं देख पा रही हूँ पर्सन आपके साथ अच्छे बिताए हुए पलों को याद करता है, ठीक है, पर जब तक वो आपके साथ था तो उसे क्लैरिटी नहीं मिल रही थी रिलेशनशिप की। जब तक ये दूर नहीं जाएगा ना, इसे इसे क्लियर नहीं होगा कि ये क्या फील करता है आपको लेकर। रिवील बहुत जल्दी इसका सच, इसका जो, इसकी जो फीलिंग्स है वो रिवील होगी, क्लैरिटी देगा, मैंने बोला था बहुत जल्दी ये आपको क्लैरिटी या सच इसका सामने आ जाएगा कि ये क्या सोचता है, क्या फील करता है, ये आपको बता देगा, ठीक है। ये आपके साथ रहना चाहता है कि नहीं रहना चाहता। सीक्रेट्स को सीक्रेट्स हो सकते हैं इस पर्सन के जो आप अभी नहीं जानते हो। चेज़र, ओके, ये अब आपको चेज़ और नहीं करना चाहता, लाइफ आगे बढ़ना चाहता है। ये आपको बता दे कि अब पहले तक तो ये रिश्ते में था, लेकिन अब ये आप में इंटरेस्टेड नहीं है, ठीक है। अभी वो आपको चेज़ नहीं करेगा। I know आप दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी हो सकती है साथ में, मैंने बोला आपको एज अ अच्छा पर्सन मानता है, आप लोगों के बीच में अच्छा रहा है, बट अभी शायद चीज़ें सही नहीं हैं और कोई कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह हुए तब तो ये भी बहुत ज़्यादा हर्ट हुए और आप भी बहुत ज़्यादा हर्ट हुए हो।
अनअप्रिशिएटेड। इनको लगा कि मैंने इतना किया इस रिश्ते में, तब भी आपने इनके, इन्होंने जो भी किया है, इनको लगा सिर्फ आप ही, आप ही ने इस रिश्ते में एफर्ट्स किए, उन्होंने कोई एफर्ट्स ही नहीं किए। पर जब इन्होंने किए हैं तो आपने इसको अप्रिशिएट नहीं किया है इनके हिसाब से। डिसऑनेस्टी हो सकता है कि इन्होंने कोई झूठ बोला हो या आपने कोई झूठ बोला है, ठीक है, दोनों में से किसी एक ने झूठ बोला जिसकी वजह से ये रिश्ता इस चीज़ पे आ गया कि आपका एंड हुआ है। आपने कोई झूठ बोला है या इन्होंने कोई झूठ बोला है, ठीक है, या आपने इनको अप्रिशिएट नहीं किया है, शायद इन्होंने भी एफर्ट्स किए हैं इस रिश्ते में, लेकिन आप इनसे इन्हों आपसे कभी इन्हों वो अप्रिशिएशन नहीं मिले इन, इनको, ठीक है, तो इनको लग रहा है कोई फ़ायदा नहीं है इस रिश्ते में इतना देने का। आइए देखते हैं और क्या है। Universe please guide. Commitment, ये पर्सन कमिटमेंट से भाग रहा है, ये पर्सन कमिटमेंट में बंद के रहना नहीं चाहता, इसे कोई तरह की कमिटमेंट नहीं चाहिए, कोई रिलेशनशिप टैग नहीं चाहिए। अब ये इस रिश्ते में खुद को बंधा हुआ पा रहा है। लिबरेशन, ओके, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन स्पिरिचुअल हो रहा है या इसकी कोई अवेकनिंग चल रही है, इसीलिए रिफ्लेक्शन मोड में है, ये सोच रहा है कि इस रिश्ते के बारे में क्या करना चाहिए। इसने इस कमिटमेंट से भागने की कोशिश की है। Real estate, freight, frighten loss, yes, इसे आपको खोने का दुख है, ठीक है, बड़ी किसी कमिटमेंट में बंद के रहना नहीं चाहता। हो सकता है इस आप बहुत ज़्यादा पॉजेसिव रहे हो उस पर्सन को लेके, या आप बहुत डिमांडिंग रहे हो, जिसकी वजह से ये पर्सन आपसे दूर जाना इसको बेहतर लगा है यहाँ पर, ठीक है। मे बी इसकी फैमिली इसको किसी और के साथ सेटल करना चाह रही है, ठीक है। डेथ का कार्ड आया है, इस पर्सन में चेंजेस आपके दिखाई दे रहे हैं चीज़ों को लेके, सोचने को लेके, फीलिंग्स। डेथ का कार्ड आपके लिए यहाँ पे आया है, कहीं ना कहीं या तो ये इस पर्सन, इस, इस पर्सन ने कंफर्म कर लिया है कि इसको इस रिलेशनशिप में नहीं रहना है और इस रिलेशनशिप को एंड करना है, और ये बात ये आपको क्लैरिटी दे देगा अगर नहीं दिया है। इसकी तरफ से ये रिलेशनशिप कहीं ना कहीं एंडिंग है, क्योंकि ये यहाँ पे आप दोनों एक दूसरे को ट्रिगर कर रहे थे, ये पर्सन को आप ट्रिगर कर रहे थे या आप इसको उसकी गलतियाँ बताए थे या जो भी है, पर ये इस इस रिश्ते से ही घबरा रहा है ये पर्सन, ठीक है। इस, इस रिश्ते से ये काफ़ी डिप्रेशन में गया है, ठीक है। आप दोनों के बीच में जो भी इश्यूज आए है, इस ये पर्सन भी उससे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुआ है। Let's see और क्या है। और ये वापस इस रिश्ते में अब नहीं आना चाहता। अपॉलोजी, ठीक है। और कहीं ना कहीं पर्सन आपसे माफ़ी भी मांग सकता है अगर इससे कोई गलती हुई है, ये माफ़ी मांगेगा। या तो ये डर रहा है कि कहीं आप इसे छोड़ के ना चले जाओ। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है ये पर्सन डर रहा है कि आप इसे छोड़ के ना चले जाओ, क्योंकि इसे लॉस, इसका एहसास है, ठीक है। नाइटमेयर, इसे बुरे सपने आ रहे हैं, ओके। ये पर्सन ड्रीम्स में आपको देख रहा है, सफ़र कर रहा है, डार्कनेस देख रहा है ये पर्सन, काम मेडिटेट वगैरह कर रहा हो ये पर्सन, ध्यान लगाने की कोशिश कर रहा है, खुद को कूल डाउन करने की कोशिश कर रहा है। गुड न्यूज़, इस पर्सन की तरफ से हो सकता है कोई मैसेज आए, ठीक है, या तो ये पर्सन इस आप दोनों के बीच के सेपरेशन को यहाँ पे ख़त्म कर रहा है, ठीक है, या कुछ लोगों के लिए ये पर्सन इस रिश्ते को ही ख़त्म कर रहा है और इससे जो गलती हुई उसके लिए माफ़ी मांगना चाहता है कि मैं अब इस रिश्ते में और नहीं रह सकता या रह सकती। कन्फेशन, इसका कोई कन्फेशन भी हो सकता है, जो कि हमने देखा भी था, यहाँ पे आया था कार्ड, आपने देखा होगा, रिवील का था, ट्रूथ का, ठीक है। इसकी तरफ से कोई कन्फेशन हो सकता है, बता सकता है अपने दिल की बात, या माफ़ी मांग सकता है किसी तरह की, या तो ये एंड करेगा और ये नहीं चाहेगा कि आगे रिश्ता हो, कि मुझे माफ़ करो, मैंने तुम्हें कुछ भी गलत बोला पर मैं ये रिश्ता अब आगे नहीं चाहता या चाहती। ये भी एक सिनेरियो कुछ लोगों के लिए दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि मे बी कुछ लोगों के लिए ये रिश्ता ये नाइटमेयर सा हो गया है, डरावना सा हो चुका है, डिप्रेस, सफरिंग, डिप्रेशन, सफरिंग, इन सब चीज़ों से जुड़ गई है, जिसकी वजह से अब ये और नहीं चाहता। या तो ये कुछ लोगों के लिए ये पर्सन इस रिश्ते को एंड करता दिख रहा है और कुछ लोगों के लिए ये पर्सन वापस आएगा, माफ़ी मांगेगा, क्योंकि शायद इसको उसका कर्मा मिला है, ठीक है, और ये वापस आ रहा है आपके पास। तो कुछ लोगों के लिए गुड न्यूज़ यहाँ पर है। आइए देखते हैं और क्लैरिटी मिलेगी। बहुत जल्दी ये रिवील करेगा कि ये क्या फील कर रहा है, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है तो आपसे जो रेजोनेट हो रहा है वो लीजिए, ठीक है। कुछ के लिए मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे ये पर्सन आके क्लैरिटी दे देगा, कुछ लोग के लिए दिखाई दे रहा है कि एंड कर सकता है। अनएक्सपेक्टेड ट्रैवल, ये अचानक से आपकी लाइफ में आएगा फिर से ये person. Divine intervention, universe, divine intervention भी एंड फ्रेंड हो सकता है, ये आ, ये आपका कोई फ्रेंड भी हो सकता है, या ये भी हो सकता है कि कोई फ्रेंड्स के थ्रू या आपसे बात करे या बात पहुंचाए, ठीक है। और यहाँ डिवाइन आके आप दोनों के बीच में कुछ कर रही है, या तो आप दोनों को अलग कर रही है या तो आप दोनों को एक कर रही है, ये डिवाइन कर रही है यहाँ पर। टॉक्सिक रिलेशनशिप, येस, ये टॉक्सिक रिलेशनशिप हो गया था इस पर्सन के लिए, आपके लिए, दोनों के लिए कह सकते हैं। जैसा चीज़ें दिख रही वैसे थी नहीं, ठीक है, या जैसे आप इसको सोच रहे थे वैसे ये था नहीं ये पर्सन। सोशल मीडिया, हो सकता है ये सोशल मीडिया पे आपको स्टॉक करता हो, या सोशल मीडिया के थ्रू मिला हो। हार्ट ब्रेक, ये दिल टूटा है इस पर्सन का। ये अपने फ्रेंड्स से हो सकता है आपके बारे में बात करता है। फियर, सी अगेन फियर आया इसके लिए, ये डरता है। म्यूज़िक, रिकन्सिलेशन, कुछ लोग के लिए यहाँ पे रिकन्सिलेशन है। बॉटम में देख लेते क्या है, बिटवीन द लाइंस. आप दोनों बहुत अलग हो या आप दोनों के बीच में कोई आया है। टेक्स्ट मैसेज हो सकता है ये पर्सन आपको मैसेज करे। आप दोनों के बीच में कोई आया है यहाँ पे जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की, मे बी कोई फ्रेंड भी हो सकता है जो आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट किया है, कोई थर्ड पार्टी हो सकता है जो आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट किया है, जिसकी वजह से ये दूरी आप दोनों के बीच में आई है। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.